शक्ति दूद जैसे कारकमों के जरिये खेल महाकुम के खिलाडियों को सहियोग देने की जिम्मेदारी भी सरकार उठा रही है और यह जो लगातार अविराम प्रयास किये गए खिलाडियों ने जो साधना की और जब खिलाडी प्रगती करता है तो उसके पीछे एक लंबी तपस्या होती है जो संकल्ब गुजराड के लोगों ने मिलकर लिया था वो आज दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहा है मेरे नवजवान साथियों ये गुजराड की युवाज शक्ति का आपको गर्व है गुजराड के खिलाडी प्राक्रम कर रहे हैं आपको गर्व हो रहा है खेल महाकुम से निकलने वाले युवाज अलेम्पिक्स, कॉमन वेल्ट और आएशियन गेम समेट कई वैश्विक खिलों में आज देश का और गुजराड का युवाज अपना जलवा विखेर रहे हैं ऐसी ही प्रतिभाए इस महाकुम से भी आपके बिच्से ही निकलने वाली है खिलाडी युवाज तयार करते हैं खेल के मैदान से उभरते हैं और पुरे हिंदुस्तान का पर्चम जुनिया में लहराते हैं साथियों एक समय था जब खेल जगत में भारत की पहचान केवल एक-दो खेलों के बरोसे टिकी थी इसका नतीज़ा ये हुआ कि जो खेल देश के गवरव और पहचान से जुड़े थे उन्हें भी भुला दिया गया इस वज़े से खेलों से जुड़े संसाधन बढ़ाने स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्टर को आधुरिक बनाने पर जितना ध्यान देना चाहिए था जितनी प्रात्विक्ता देनी चाहिए थी वो एक प्रकार से रुक गया था इतना ही नहीं जैसे राजनीती में भाई भतीजावाद बुझ गया है खेल जगत में भी खिलाडियों के चयन में पार दर्शिता की कमी भी एक बहुत बड़ा फैक्टर थी खिलाडियों की सारी प्रतिभा परेशानियों से जूजने में ही निकल जाती थी उस भवर से निकाल कर भारत के युवा आज़ आसमान छू रहे हैं गोल्ड और सिल्वर की चमक देश के आत्म विश्वास को भी चमका भी रही है और चमतकार का अनुभो भी करा रही है